दिन ब दिन ठंड बढ़ती ही जा रही है और जैसे जैसे ठंड बढ़ती है ना, उसी तरह हमारी ख्वाहिशें भी बढ़ती हैं मीठा खाने की। तो इसी ख्वाहिश को पूरी करते हुए आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक और टेस्टी डिलीशियस मीठे की रेसिपी, जिसका नाम है गाजर की खीर। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों SG Foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। गाजर की खीर बनाने के लिए एक भारी तले का बर्तन लेना है। मैंने यहाँ पे पतीला लिया है और उसमें डालेंगे वन के जी full cream milk. आप कोई भी full cream Milk ले सकते हैं। खीर का टेस्ट full cream Milk से ही अच्छा आता है। जब तक ये उबलता है हम अब गाजर रेडी कर लेते हैं। गाजर लेनी है हमें डेढ़ सौ ग्राम, उसको अच्छे से छील लेंगे और धो लेंगे। फिर एक ग्रेटर से इसको ग्रेट कर लेंगे, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ। ना ज़्यादा बारीक ना ज़्यादा मोटी, बिल्कुल ऐसे ही ग्रेटर से ग्रेट करिएगा। देखिए ये जो एक्स्ट्रा है येलो पार्ट, इसको निकाल देंगे क्योंकि इससे टेस्ट अच्छा नहीं आता है। गाजर का टेस्ट अपने में ही बहुत मीठा होता है, तो खीर तो बढ़िया बननी ही है। आठ से दस पीस बादाम हम भिगो के रख देंगे, तीन से चार घंटे भिगोना है इसे। और अगर आप भूल जाते हैं तो आप ये भी कर सकते हैं कि आप आधा घंटा पहले भिगो दें गर्म पानी में। जैसे ही दूध में उबाल आता है फ्लेम को लो कर देंगे और जो ग्रेट की हुई गाजर है वो इसमें ऐड कर देंगे और एक उबाल और लगाएंगे मीडियम आंच पर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको मैं एक और सीक्रेट बताती हूँ कि खीर बनाना और आसान हो जाए आपके लिए। आप हमेशा स्लो फ्लेम पे खीर बनाएं, एक तो टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और आप बाकी घर के काम भी कर सकते हैं और खीर का डर नहीं रहेगा कि ये जल जाएगी या कुछ होगा। बिल्कुल तले से हिलाएं इसको, बिल्कुल नीचे तले से, ताकि ये लगे ना। इस खीर को खाने के फ़ायदे बढ़ाते हैं। और थोड़ा सा Saffron डालेंगे। Saffron डालने से पहले उसे भिगोएंगे एक कटोरी में थोड़ा सा दूध डाल के, गरम दूध, और उसमें चार से पाँच स्ट्रैंड्स केसर के डालेंगे। तो ये गर्म भी होता है, सर्दियों में बहुत फ़ायदा करता है। साथ के साथ इससे खीर में कलर भी बहुत अच्छा आता है। थोड़ी देर के लिए इसे भिगो देते हैं दस से पंद्रह मिनट। तब तक खीर हमारी हो ही रही है। आमतौर पे गाजर का हलवा तो सब घरों में बनता है, पर गाजर की खीर बहुत कम बनती है। पर मेरी मानिए इस गाजर की खीर को एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है। टेस्टी के साथ साथ इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। गाजर में भरपूर मात्रा में potassium, vitamin A, vitamin E जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमें गंभीर बीमारियों से बचाते हैं।
अब दूध में ये Saffron मिला देंगे जो हमने भिगो कर रखा था और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आनी शुरू हो गई है। बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी ये खीर, क्योंकि ये मीठी भी है और बहुत बेनिफिट्स भी हैं, तो माओ के लिए भी बहुत अच्छी recipe है ये। ये हीमोग्लोबिन भी बढ़ाती है और इम्यूनिटी भी, साथ के साथ हार्ट को भी स्ट्रॉन्ग करती है। अब ये जो खीर है वो अच्छे से पकनी शुरू हो गई है। आप देखिए दूध और गाजर अलग-अलग नहीं दिख रहे हैं। तो अब इसमें हमने Kishmish ऐड कर दिया 8 से 10 pc और अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। खीर बहुत अच्छे से कड़ चुकी है और 5 से 10 मिनट में बिल्कुल रेडी होने वाली है, इसलिए हम इस समय ऐड करेंगे चीनी। चीनी 25 ग्राम ही ऐड की है मैंने, क्योंकि खीर अपने आप में ही बहुत मीठी है, गाजर बहुत मीठी होती है सीज़न की। और अच्छे से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल तले से। आप टेस्ट करके फिर चीनी ऐड कीजिएगा अगर जिसको ज़्यादा डालनी है। 5 से 7 पीस Kaju जिसे टुकड़ों में काट लिया है, थोड़े से बचा लेंगे गार्निश के लिए। और ऐसे ही जो Badaam हमने भिगोए थे 8 से 10, उसको भी टुकड़ों में काट के वो ऐड कर देंगे, थोड़े से बचा लेंगे गार्निश के लिए। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। 2 से 3 इलायची के दानों का पाउडर, उसे अच्छे से दरदरा करके पाउडर बना के। इस समय Elaichi powder डालने का फ़ायदा ये है खीर में कि खुशबू बरकरार रहती है। कुछ लोग पहले ही ऐड कर देते हैं, उससे खुशबू कम हो जाती है। बिल्कुल रेडी है ये खीर खाने के लिए। इस मीठी और स्वादिष्ट recipe को बनाइए और सह परिवार खाइए और शेयर कीजिए मेरे साथ मीठे मीठे कमेंट्स। अगर ये recipe आपको पसंद आती है तो इस recipe को अपने friends एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए और भूलिएगा मत लाइक एंड कमेंट करना। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.